हेलो स्टूडेंट, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। हम पढ़ रहे हैं vision IAS की मंथली मैगजीन को, जो कि October 2023 पर आधारित है। इसमें अभी तक हमने इसके चार टॉपिक को कवर कर लिया है, जिसमें पॉलिटी, पॉलिटी के साथ साथ हमने आईआर को कंप्लीट किया, आईआर के साथ इकोनॉमी, इकोनॉमी और सिक्योरिटी को कंप्लीट किया हुआ। यहाँ पर यह चार टॉपिक हमारे कंप्लीट हो गए हैं। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो एनवायरनमेंट से रिलेटेड रहेगा। एनवायरनमेंट के संदर्भ में पढ़ते हैं कि एनवायरनमेंट से रिलेटेड October माह में क्या समसामयिकी की घटनाक्रम रहा, इन सब के बारे में विस्तृत में चर्चा करेंगे। और इस PDF को प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram channel UPSC PSC with Deeksha पर जाकर इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो इसके एनवायरनमेंट के मेजर टॉपिक को जानते हैं कि एनवायरनमेंट से रिलेटेड कौन-कौन से टॉपिक रहे, उन सब के बारे में जानते हैं। जिसमें आज का जो हमारा टॉपिक है इन पर्यावरण या एनवायरनमेंट के बारे में, जो कि हमारा फिफ्थ टॉपिक है, इसके बारे में, जिसके संदर्भ में पहला टॉपिक आता है हमारा जो पढ़ेंगे ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर रिसिलियंस के बारे में, हिम नदी झील के टूटने से उत्पन्न बाढ़ के बारे में, संक्षिप्त सुर्खियों, सुर्खियों के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें कोरल रीफ ब्रेक थ्रू, फिर आता है सतत वित्त के बारे में, फिर उसके बाद नेट जीरो रोड मैप के बारे में, फिर आता है जलवायु परिवर्तन के कारण सुंदरबन में नुकसान और क्षति में, जीवाश्म ईंधन में से मीथेन को, मीथेन को कम करने की अनिवार्यता के बारे में, सीमेंट उद्योग का विकार्बनीकरण के बारे में, फिर आता है कि भारत में फास्फोरस की उपलब्धता कम हो रही है उसके बारे में, कॉर्नोकॉर्पस वृक्ष के बारे में, अमेजन नदी बेसिन के बारे में और पेट्रोलियम कोक एवं पेट कोक के बारे में। फिर पढ़ेंगे इसके साथ ही गोवर्धन के लिए एक एकीकृत पंजीकरण पोर्टल बनाया गया उसके बारे में, पॉलीएथिलीन टेरेफ्थैलेट डिग्रेडेड एंजाइम के बारे में, मेनेस डिस्मिस्टीरिया पेंगोलिन की नई प्रजाति जो खोजी गई है उसके बारे में पढ़ेंगे। फिर पढ़ेंगे डिस, डिम सेम से फ्लाई प्रजाति के बारे में, फिशमेंट के बारे में, डांसिंग फ्रॉग के बारे में, पिंक बॉल फ्रॉम बर्म के बारे में, कमलांग टाइगर रिजर्व के बारे में और 15 मिनट सिटीज के बारे में, पन-, 15 मिनट सिटीज के बारे में पढ़ेंगे। तो ये प्रमुख इसके आज के जो हमारा टॉपिक एनवायरनमेंट सा है उससे रिलेटेड टॉपिक के बारे में कवर करेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं आज का हमारा जो पहला टॉपिक है उसके बारे में। आज का टॉपिक है हमारा पर्यावरण। पर्यावरण के संदर्भ में हमारा पहला मेजर टॉपिक आता है ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर रेसिलेंस के बारे में। इसके संदर्भ में जानते हैं कि यह सुर्खियों में क्यों रहा है, इसके बारे में जानते हैं सबसे पहले। फिर जानेंगे यह होता क्या है, इसकी प्रक्रिया को जानेंगे और यह किस तरीके से वर्क करता है इसके बारे में सब विस्तृत में चर्चा करेंगे। इसमें आता है कि हाल ही में आपदा प्रतिरोधी अवसंरचना गठबंधन ने वैश्विक अवसंरचना पर पहली द्विवार्षिक या दो वर्ष में एक बार रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट का शीर्षक ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर रेसिलेंस कैप्चरिंग द रेसिलियंस डिविडेंड है इसके संदर्भ में। अब आता है इंफ्रास्ट्रक्चर रेसिलियंस या अवसंरचना लचीलापन क्या होता है। आखिरकार इसकी पहले नंबर पर अवसंरचना को पढ़ते हैं कि इसकी अवसंरचना संयुक्त राष्ट्र ने अवसंरचना को समुदाय या समाज के सामाजिक और आर्थिक कामकाज के लिए आवश्यक सेवाएं प्रदान करने वाली भौतिक संरचनाओं, सुविधाओं, नेटवर्क और अन्य परिसंपत्तियों के रूप में परिभाषित किया हुआ है। रेसिलियंस या लचीलापन या सरल शब्दों में कहें तो कामकाज के स्तर को बनाए रखने के लिए सकारात्मक, कुशलतापूर्वक और प्रभावी ढंग से जोखिम से रक्षा करने, मुकाबला करने, सहने, अनुकूलन, प्रतिक्रिया करने और ठीक होने की क्षमता को लचीलापन कहा गया है। इसके आयाम को देखा जाए तो इसमें लचीली अवसंरचना होती है जिसका आशय होता है कि खतरनाक घटनाओं और आघातों के सहने और उनके खिलाफ प्रतिक्रिया करने और उनके उभरते अवसंरचना से है। जिसमें लचीलेपन की अवसंरचना में देखा जाए तो इसका आशय सामाजिक और आर्थिक प्रणालीगत लचीलापन का समर्थन करते हुए एक नए प्रणालीगत जोखिम पैदा न करने वाली अवसंरचना से होता है। फिर आता है वैश्विक अवसंरचना के जोखिम के मद्देनजर लचीलापन के की आवश्यकता आखिर क्यों रही, इसके संदर्भ में जानते हैं। जिसमें पहला आता है कि पुरानी हो चली अवसंरचना के बारे में। कई देशों ने अवसंरचना संबंधी पुरानी संपत्तियों को बदलने की जरूरत की है। ऐसा खासकर उन देशों में करना जरूरी है जहां औद्योगिकरण विश्व युद्ध से पहले हुआ था। फिर आता है अवसंरचना संबंधी अकुशल गवर्नेंस के बारे में कि निम्न आय वाले देशों में अवसंरचना की व्यापक कमी के चलते सामाजिक आर्थिक विकास बाधित होता है और यह स्थिति अवसंरचना संबंधी अकुशल गवर्नेंस के कारण यह समस्या और बढ़ जाती है। अवसंरचना संबंधी अकुशल गवर्नेंस में अनुपयुक्त योजना और डिजाइन, निम्न स्तरीय मानक, अप्रभावी विनियमन और अनुपालन एवं कम निवेश आदि शामिल होता है। फिर आता है प्रणालीगत जोखिम के बारे में कि जलवायु परिवर्तन और जैव विविधता की हानि जैसे प्रणालीगत जोखिम पृथ्वी पर जीवन की क्षमता को प्रभावित करते हैं और जलवायु परिवर्तन शमन को लेकर किए गए अंतर्राष्ट्रीय समझौते के जरिए कार्बन लॉक इन अवसंरचना के स्थान पर कम शून्य या नकारात्मक उत्सर्जन वाली अवसंरचना को तेजी से अपनाने पर जोर दिया गया है। विकासात्मक लाभ को देखा जाए तो अवसंरचना के लचीलेपन को मजबूत बनाने के उद्देश्य से निवेश काफी फायदेमंद साबित हो सकता है और इस तरह के निवेश में देश के एक ऐसे विकास पथ पर आगे बढ़ सकते हैं जहां गुणवत्ता और भरोसेमंद आवश्यक सेवाओं अवसंरचना परिसंपत्तियों के लिए कम नुकसानदायक और कम प्रणालीगत जोखिम और सतत विकास की ओर अग्रसर होता है। अनुपातहीन प्रभाव के बारे में देखा जाए तो निम्न और मध्यम आय वाले देशों में अवसंरचना के लचीलेपन के लिए आवश्यक संसाधनों की मात्रा मौजूदा निवेश की तुलना में दस गुना कम रही है। अवसंरचना हेतु वित्त के संदर्भ में हालिया अनुमान के मुताबिक अवसंरचना की कमी दूर करने के लिए एसडीजी और को और 2050 तक निवल शून्य उत्सर्जन के लक्ष्य को हासिल करने के लिए 9.2 ट्रिलियन डॉलर वार्षिक निवेश की आवश्यकता है। इसके संदर्भ में आता है जिसमें उम्मीद की जाती है कि आने वाले वर्षों में कुल वैश्विक अवसंरचना निवेश का 50 परसेंट हिस्सा केवल चार देशों जिसमें चीन, भारत, जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका में निवेश होगा, इसके संदर्भ में आता है।
अब आता है इसके संदर्भ में जानते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर रेजिलियंस के बारे में आखिर ये प्रक्रिया किस तरीके से वर्क करती है, जिसमें आता है लचीली अवसंरचना के बारे में और लचीली अवसंरचना के लिए लचीलेपन के लिए अवसंरचना के बारे में देखते हैं, जिसमें परिसंपत्ति के ए, मामले में लचीलापन, सर्विस रेजिलियंस के बारे में, और फिर आता है सामाजिक आर्थिक लचीलापन और प्रणालीगत लचीलापन होता है, जिसमें परिसंपत्ति के मामले के लचीलेपन और सर्विस रेजिलियंस के संदर्भ में इंफ्रास्ट्रक्चर गवर्नेंस आता है और सामाजिक आर्थिक लचीलापन और प्रणालीगत लचीलापन के संदर्भ में राजकोषीय लचीलापन आता है, जो कि एक दूसरे से सम्मिलित होता है। इंफ्रास्ट्रक्चर गवर्नेंस और राजकोषीय लचीलापन इसके संदर्भ में आता है। अब आता है इसके संदर्भ में और भी मुख्य पॉइंट जानते हैं, जिसमें आता है प्रकृति आधारित अवसंरचना समाधान के बारे में, जिसमें प्रकृति आधारित अवसंरचना समाधान के बारे में देखते हैं इसकी विशेषताओं में कि ये अवसंरचना का रक्षा भी करती हैं और अवसंरचना संबंधी सेवाएं प्रदान करती हैं। ये जलवायु परिवर्तन को सहने में सक्षम होती हैं और पर्यावरणीय अखंडता और जैव विविधता को बढ़ावा देते हैं। ये सामाजिक भलाई को भी सुनिश्चित करती हैं, इसलिए यदि इन्हें व्यापक रूप से अपनाया जाए तो ये लचीलेपन को मजबूत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। पारंपरिक अवसंरचना की सुरक्षा के बारे में देखा जाए तो एनबीआईएस का उपयोग करके पारंपरिक गृह अवसंरचना की क्षमता में वृद्धि की जा सकती है। एनबीआईएस गृह अवसंरचना को सुरक्षा प्रदान कर सकती है या गृह अवसंरचना की जगह एनबीआईएस का उपयोग कर सकता जा सकता है। इस प्रकार यह प्रकृति के अनुकूल निर्माण कार्य हेतु दिशा में आदर्श बदलाव को देखा जाता है। फिर आता है कम लागत के संदर्भ में कि औसत रूप से देखा जाए तो अवसंरचना परियोजनाओं की तुलना में एनबीआईएस की लागत उनचास प्रतिशत से कम कर रही है। कार्बन उत्सर्जन को कम करने के संदर्भ में इसमें जीवन चक्र के दौरान कार्बन उत्सर्जन को भी कम करते हैं। फिर आता है सामाजिक आर्थिक परिणाम के संदर्भ में कि एनबीआईएस विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में निर्णय लेने और गवर्नेंस में महिलाओं की भागीदारी के अवसरों के संदर्भ में इसकी बढ़ोतरी देखी गई है। फिर आता है एनबीआईएस को एनबीआईएस के उद्देश्यों के अनुसार इसकी कार्यश्रेणियों के बारे में, जिसके अंतर्गत पहला आता है प्रत्यक्ष रूप से अवसंरचना सेवाएं प्रदान करना, जिसमें पहली आती है इसे इंजीनियरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर परिसंपत्तियों की आवश्यकताओं को कमी की जा सकती है। आर्द्रभूमियाँ, सड़कें, तालाब जैसे एनबीआईएस प्रदूषक पदार्थों को फिल्टर कर सकते हैं और अवशिष्टों का निदान कर सकते हैं और जल को स्वच्छ करने जैसी कई सुविधाएं भी प्रदान कर सकते हैं। फिर आता है दूसरा वाला कि इंजीनियर इंफ्रास्ट्रक्चर की कार्यक्षमता में वृद्धि करना, जिससे दक्षता तो बढ़ती है लेकिन रखरखाव की आवश्यकता कम होती है। जल निकाय के तटवर्ती क्षेत्र में मौजूदा वनस्पतियों को मृदा को बांधे रखती है और जलाशयों में अवसाद के जमा होने की मात्रा को कम करती है, जिसके चलते जलाशयों के तल या गाद की सफाई या अवसाद को हटाने की आवश्यकता कम पड़ती है। फिर आता है इंजीनियरिंग परिसंपत्तियों की सुरक्षा के बारे में कि जलवायु परिवर्तन से उत्पन्न होने वाले प्रभावों से सुरक्षा करना, ढलानों पर कृषि वानिकी की मदद से तीव्र भूस्खलन और घटनाओं की कमी की जा रही है। फिर आता है कार्यबल में भाग के लिए लाभकारी के संदर्भ में कि अवसंरचना क्षेत्र में कार्य करने वाले श्रमिकों के स्वास्थ्य पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है और उनकी उत्पादकता में सुधार होता है। फिर आता है कई अतिरिक्त सामाजिक, पर्यावरणीय और आर्थिक लाभ प्रदान करने के संदर्भ में कि असामाजिक लाभ वस्तुतः एसडीजी और पेरिस समझौते के तहत निर्धारित वैश्विक लक्ष्यों को प्राप्ति में सहायता प्रदान करते हैं और महिलाओं के निर्णय लेने की प्रक्रिया में भागीदारी करने हेतु अवसरों को भी बढ़ावा देते हैं। तो इसके संदर्भ में यह इसकी प्रमुख कार्य श्रेणियाँ आती हैं। अब आता है इसके संदर्भ में और भी जानते हैं कि इसको एकीकृत करने की चुनौतियों के बारे में जानें, जिसमें पहला आता है कि ज्ञान की आवश्यकता का होना, कि एनबीआईएस के लिए एक अन्य अंतःविषयक ज्ञान और कौशल की आवश्यकता होती है, जिसमें पारंपरिक इंजीनियरों और वास्तुकारों के इस ज्ञान और कौशल को प्रायः अभाव रहता है। शोध के अभाव के बारे में कि पारिस्थितिकी तंत्र की सेवाओं में मूल्य निर्धारित करने, प्रकृति आधारित मूल्यों को मॉडलिंग और लाभ लेखांकन में एकीकृत करने और एनबीआईएस के डिजाइन की सुगम बनाने में शोध का अभाव होता है। जोखिम मूल्यांकन के अभाव के तौर पर देखा जाए तो जोखिम निर्धारण के मामले में एक विश्वसनीय और मजबूत प्रक्रिया के बिना एनबीआईएस संबंधी लचीलेपन में मिलने वाले लाभों का पता लगाना असंभव होता है, राजनीतिक रूप से अनाकर्षक होता है और परिपक्वता की अवधि के संदर्भ में इसमें अवसंरचना संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु तत्काल आवश्यकता की स्थिति में एनबीआईएस प्रायः एक धीमा समाधान हो सकता है, इसके बारे में आता है। अब आता है कि एनबीआईएस को एकीकृत करने के संदर्भ में आता है, जिसमें अनुसंधान अनुसंधान के संदर्भ में देखा जाए तो यह सावधानी पूर्वक समीक्षा, क्यूरेटेड, अप टू डेट, बहुभाषी, सार्वजनिक रूप से उपलब्ध अनुसंधान पुस्तकालय, डिजाइन मानक और केस स्टडी आवश्यक होती है। परिणाम से जुड़े एनबीआईएस के बारे में देखा जाए तो यह एसडीजी की राह हासिल करने में प्रकृति और वैश्विक साझा लक्ष्यों को जोड़ना चाहिए, जिससे एनबीआईएस में अधिक से अधिक अपनाने में मदद मिलती है। विनियामकी प्रक्रिया में देखा जाए तो यह सुरक्षा या संरक्षण के प्रभावी कानून को बनाना जरूरी होता है। रेटिंग प्रणाली में यह रेटिंग टूल्स और लचीलेपन में संधारणीयता के बाजार के संकेत के रूप में काम करता है, जैसे उदाहरण के लिए green rating for integrated habitat assistant या गृह का होना। फिर आता है वैश्विक मानक के संदर्भ में, इसमें निर्धारित वैश्विक मानक के एनबीआईएस परियोजनाओं में अधिक से अधिक वित्त पोषण के लिए मार्ग खोल सकते हैं। फिर आता है वित्त पोषण में प्रोत्साहन कि यह ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर की मौजूदा निर्माण प्रक्रिया में एनबीआईएस को एकीकृत करना चाहिए, जिससे अवसंरचना के प्रभाव को बढ़ाने, अवसंरचना के नुकसान और क्षति को कम करने में, जैव विविधता के नुकसान को रोकने में सहायता मिल सकती है। अब आता है इसको निष्कर्ष के तौर पर देखा जाए तो यह दीर्घकालिक जीवन चक्र वाले डिजाइन व अवसंरचना संबंधी परिसंपत्तियों का निर्माण करना चाहिए और आने वाले दशकों में निवेश को लेकर आश्वस्त रहने और विकास की शपथ पर साथ में तालमेल बिठाकर आगे बढ़ने के लिए महत्वपूर्ण होगा। इसके साथ साथ विनाशकारी जलवायु परिवर्तन और जैव विविधता के नुकसान में जुड़े जीवन के अस्तित्व संबंधी जोखिम से निपटने के लिए अवसंरचना के लचीलेपन को मजबूत करना भी महत्वपूर्ण होता है। अब आता है हिमनदी नदी के टूटने से उत्पन्न बाढ़ के बारे में। इसके संदर्भ में जानते हैं कि हाल ही में सिक्किम में हिमनदी झील के टूटने से उत्पन्न बाढ़ की घटना घटित हुई है। यह घटना दक्षिण लेहोनक झील के दक्षिणी तटबंध से टूटने से हुई है। इसमें के अंतर्गत हम जानते हैं कि लाचेन चूजू की नदी और लानचुंग चू चुंगथांग से मिलकर आगे तीस्ता नदी के नाम से बहती है। फिर आता है सिक्किम से आई अचानक बाढ़ के कारण उत्तरदायी कारक के बारे में कि सिक्किम में आई आपदा का निम्नलिखित कारकों के विनाशकारी संयोजन के कारण उत्पन्न होती है, जैसे कि हिमनद का पिघलना। सिक्किम का दक्षिण लेहोनक झील काफी ऊंचाई पर हिमनदीय स्थिति में क्षेत्र में स्थित है। जलवायु परिवर्तन के कारण हिमनदी तेजी में पिघल रहे हैं, जिसके चलते लेहोनक झील में जल स्तर काफी बढ़ गया है। फिर आता है जी एल ओ एफ की घटना के बारे में कि जब हिमनदों के पिघलने से प्राप्त जल के कारण हिमनदीय जल की में झील में जल की मात्रा काफी चरम बिंदु पर पहुंच जाती है, तब हिमनदीय झील की टूट जाती है, जिसके कारण आई बाढ़ जी एल ओ एफ कहते हैं। इस घटना में बादल फटने के कारण होने वाला अत्यधिक वर्षा की भूमिका के चलते जी एल ओ एफ में प्रभाव अत्यंत विनाशकारी होते हैं। जी एल ओ एफ अचानक घटित होने वाली एक विनाशकारी घटना होती है, जो कि हिमनदीय झील के जल को रोक कर रखने वाली हिमनद या हिमोढ़ों के जैसे प्राकृतिक तटबंध के टूटने से अचानक और बहुत अधिक मात्रा में ढलान की दिशा में जल के प्रवाह होने लगता है, जिसके कारण प्रचंड बाढ़ आती है। फिर आता है चुंगथांग बांध के बारे में कि बाढ़ का पानी लाचेन नदी से होते हुए चुंगथांग में तीस्ता थर्ड जल विद्युत परियोजना तक पहुंच गया है, जिसमें चुंगथांग बाढ़ से अतिरिक्त पानी के छोड़े जाने के कारण स्थिति और भी गंभीर हो गई है। फिर आता है हिमनदी झीलों और जी एल ओ एफ के बारे में। हिमनदीय झीलों के बारे में देखा जाए तो यह हिमनदीय झील हिमानी झील का एक आकार काफ़ी बड़ा होता है और इन झीलों का निर्माण पिघलती हिमनद के सामने ऊपर या नीचे की ओर होता है। सामान्यतः हिमनद के पिघलने से हिमनदी झीलों में जल पहुंचता रहता है और झील का आकार भी बढ़ता जाता है। इन झीलों के तट पर असंगठित हिमोढ़ अस्थिर हिम अवसाद के बने होते हैं। झील के जल की मात्रा में अत्यधिक बढ़ जाने से तटबंध टूट सकते हैं और जल एवं मलबे के तीव्र प्रवाह के कारण निचले इलाकों में काफी हानि होती है। ग्लोबल वार्मिंग के कारण ग्लेशियर पिघल रहे हैं और हिमनदी झीलों के आकार और संख्या में वृद्धि हो रही है और किसी भी कारण हिमनदीय झील में एकत्रित जल के अचानक और बहुत अधिक मात्रा में ढलान की दिशा में तीव्र प्रवाह के चलते निचले प्रवाह में आने वाली प्रचंड बाढ़ को ही जी एल ओ एफ कहा जाता है। अब आता है कि भारत में जी एल ओ एफ संबंधी सुवेद्यता के बारे में कि हाल ही में International Centre for Integrated Mountain Development ने हिंदू कुश हिमालय आकलन रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में इक्कीस सौ तक वैश्विक तापमान में एक दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस से दो डिग्री सेल्सियस के बीच वृद्धि से हिमनदों का विस्तार 2015 की तुलना में 30 से 50 परसेंट तक कम हो गया जाएगा। हाई माउंटेन एशिया क्षेत्र में रहने वाले 9 मिलियन से अधिक लोग हिमनद झील के टूटने के कारण खतरे का सामना कर रहे हैं और यहाँ हाई माउंटेन एशिया क्षेत्र में आए तिएनसान, पामीर, हिंदू कुश, काराकोरम, हिमालय और किलियान शान की पर्वत श्रृंखलाएं घिरे हुए क्षेत्र हैं। भारत में पिछले दशक के दौरान गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी घाटियों में जी एल ओ एफ के में कम से कम तीन अत्यधिक बाढ़ विनाशकारी घटनाएं जैसे केदारनाथ 2013, चमोली 2021 और सिक्किम 2023 में यह घटना देखने को मिली हुई है। अब जानते हैं जी एल ओ एफ के प्रभाव के बारे में कि यह अप्रत्याशित प्रकृति के बारे में। अप्रत्याशित प्रकृति के संदर्भ में देखा जाए तो यह अत्यधिक मात्रा में जल और मलबे के तीव्र प्रवाह वेग के कारण विनाशकारी प्रभाव देखने को मिलता है। फिर आता है इसका मानव जीवन पर प्रभाव पड़ता है, जो कि आजीविका, बुनियादी सेवाओं जैसे पेयजल, स्वच्छता, स्वास्थ्य और शिक्षा पर विनाशकारी प्रभाव पड़ता है। फिर आता है इसके चलते भवनों, सड़कों, ऊर्जा परियोजनाओं, सीवेज नेटवर्क जैसी अवसंरचनाओं की क्षति पहुंचती है। फिर आता है पारिस्थितिकी प्रणालियों कृषि खाद्य बिना प्रणालियों का विनाश कर सकती है। फिर इसके अंतर्गत आता है कि इसके परिणाम स्वरूप भूस्खलन जैसी अन्य आपदाएं भी आ सकती हैं। यह जी एल ओ एफ के प्रमुख प्रभाव इस देखने को मिलती हैं। अब आता है कि अचानक आने वाली बाढ़ में और या फ्लैश बाढ़ में आने बाढ़ आने के क्या कारण है। अचानक आने वाली बाढ़ के संदर्भ में पहला आता है कि जल के प्रवाह में होने वाली वृद्धि का होना, कि अत्यधिक भारी बाढ़ के कारण छोटी और मौसमी नदियां, सहायक नदियां, मुख्य नदी में जल की मात्रा अत्यधिक वृद्धि होती है और यह अचानक आने वाली बाढ़ का मुख्य कारण बनती है। फिर आता है बादल फटना, जो कि एक निश्चित क्षेत्र में कम समय में अचानक अत्यधिक भारी वर्षा के कारण बादल फटते हैं। फिर आता है तूफानी वर्षा का होना, कि I am D के अनुसार तूफानी वर्षा से आशय एक निश्चित अवधि में किसी क्षेत्र में काफी और अत्यधिक भारी वर्षा से होता है। मानव जनित कारक के संदर्भ में कि बढ़ते केंद्रीकृत विकास और पर्यटन अर्थव्यवस्था के विस्तार से चलते संवेदनशील क्षेत्रों में अनियोजित तरीके से निर्माण करते हैं, जिसमें भूस्खलन, भूकंप और अन्य आपदाओं की आशंका और संवेदनशील क्षेत्रों में जल विद्युत परियोजनाओं का निर्माण होता है। पारिस्थितिक जन्य रूप से संवेदनशील क्षेत्रों में आसंधरणीय और आयोजित संरचनाओं का निर्माण होता है। मानव जनित कारकों में ग्रीन हाउस गैसों, प्रदूषकों के उत्सर्जन के कारण जलवायु परिवर्तन तथा ग्लोबल वार्मिंग में होने वाली वृद्धि होती है। अब आता है बाढ़ के प्रभाव में कम करने या बाढ़ के शमन के उपाय के बारे में, जिसमें पहला आता है राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के बारे में। इसने बाढ़ के प्रबंधन में किए गए दिशा निर्देश जारी किए हैं। साथ ही एन डी एम ए के दौरान अलग अलग केंद्रीय और क्षेत्रीय राज्य एजेंसियों द्वारा निभाई जाने वाली भूमिकाओं पर आधारित है। इस संदर्भ में दिए गए निर्देश में आता है कि 2020 में जी एल ओ एफ के प्रबंधन के लिए दिशा निर्देश है, 2010 में शहरी बाढ़ के लिए दिशा निर्देश और 2008 में बाढ़ के लिए दिशा निर्देश जारी किए गए। अब आता है संरचनात्मक उपाय के बारे में। संरचनात्मक उपाय में जलाशयों, तालाबों, कट तटबंधों का निर्माण, नदियों के अतिरिक्त जल के नहरों में बहने भेजने या जल निकासी सुविधा का निर्माण करना, अपवाह मार्ग या जल निकासी सुविधा में सुधार करना और वाटर सेट प्रबंधन इसके अंतर्गत शामिल होता है। फिर आता है बाढ़ संभावित क्षेत्र में जोन में बांटना, कि जिसका उद्देश्य बाढ़ की व्यापकता और उसके आने की बारंबारता के आधार पर क्षेत्रों को अलग अलग जोन्स बांटना है, जिसका उद्देश्य इन जोन्स के लिए उपयुक्त अवसंरचना के निर्माण के लिए निर्धारित करना है। फिर आता है अग्रिम चेतावनी प्रणाली में कि एन डी एम ए ने भारत में जोखिम वाली छप्पन हिमनदीय झीलों में से अधिकांश के लिए रियल टाइम अलर्ट हेतु अग्रिम चेतावनी नई प्रणाली स्थापित करने की योजना बनाई हुई है। फिर आता है जल विद्युत परियोजनाओं के दिशा निर्देश जारी करना, जिसमें केंद्रीय विद्युत परियोजनाओं ने जल विद्युत परियोजनाओं के लिए ढलान स्थिरता बनाए रखने हेतु दिशा निर्देश जारी किए हैं, जिसमें ढलान स्थिरता का आशय ढलान को क्षतिग्रस्त किए बिना जल के तीव्र प्रवाह को बनाए रखना है। अब आता है ऐसे उपाय जो किए जाते हैं, जिसमें पहला आता है जोखिम मूल्यांकन के बारे में। जोखिम मूल्यांकन वह होता है जो आपदा न्यूनीकरण जोखिम न्यूनीकरण रणनीतियां तैयार करने के लिए संवेदनशील क्षेत्रों को व्यापक जोखिम मूल्यांकन करके आवश्यक जानकारी प्राप्त की जानी चाहिए। फिर आता है निगरानी और डेटा वैल्यू के संदर्भ में देखा जाए तो संवेदनशील हिमनदीय झीलों और नदियों में आसपास मौसम संबंधी डेटाओं को घटनाओं का पता लगाने और उनके लिए गहन निगरानी और पूर्वानुमान प्रणाली का शीघ्र विकास किया जाना चाहिए। फिर आता है जलवायु शमन के संदर्भ में प्रौद्योगिकी के उपयोग में सामूहिक लचीलापन के संदर्भ में इसके प्रमुख उपाय देखे जा सकते हैं कि इस तरीके से किया जाना चाहिए। अब आता है कि एनडीएमए के निर्देशों के बारे में। एनडीएमए के निर्देशों के संदर्भ में देखा जाए कि इसमें पहला आता है इसके निर्देशों में कि खतरे और जोखिम का निर्धारण करना। खतरे और जोखिम के निर्धारण करने से इससे जोखिम प्रबंधन की रणनीतियों को प्राथमिकता देने और उन्हें डिजाइन करने और लागू करने का एक आधार मिलता है। फिर आता है जोखिम निगरानी निगरानी जोखिम में कमी और समन संबंधी उपाय के बारे में देखा जाए तो यह आपदा जोखिम में कमी करने लिए सबसे प्रभावी दृष्टिकोण प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली का होना है। फिर आता है जागरूकता और तैयारी में लघु, मध्यम और दीर्घकालीन अवधि के आधार पर काम करना। क्षमता विकास के संदर्भ में आता है कि इसके लिए प्रशिक्षण और अकादमिक शिक्षा को मजबूत करने पर ध्यान देना चाहिए। आपदा की स्थिति में प्रतिक्रिया होना चाहिए, जिसमें आपदा की स्थिति में उचित प्रतिक्रिया हेतु राष्ट्रीय, राज्य और जिला सामुदायिक स्तर पर सुस्पष्ट और ठोस प्रक्रियाएं हो। अनुसंधान एवं विकास के संदर्भ में देखा जाए तो यह संपूर्ण हिमालयी क्षेत्रों में झीलों के नियमित पुनर्मूल्यांकन के लिए उन्नत अंतरिक्ष आधारित और स्थलीय प्रौद्योगिकी का उपयोग करके बार बार निगरानी की जानी चाहिए। तो इसके संदर्भ में प्रमुख पॉइंट आते हैं। अब आता है इसके संदर्भ में संक्षिप्त सुर्खियों के बारे में देखते हैं। यहाँ पर ये दो प्रमुख टॉपिक थे जो वो फिनिश होते हैं। अब आती हैं इसकी संक्षिप्त सुर्खियाँ, जिसमें इस जो श्रृंखला आई हुई है इसमें दो ही मेजर टॉपिक रहे हैं, इसके बाद ये प्रमुख सुर्खियाँ रही हैं, तो इन सुर्खियों के बारे में पढ़ते हैं। तो जिसमें पहला आता है coral reef coral reef breakthrough के बारे में। ब्रेक थ्रू के बारे में यह इंटरनेशनल कोरल रीफ इनिशिएटिव ने कोरल रीफ ब्रेक थ्रू लॉन्च किया। आईसीआरआई ने global fund for coral reef और संयुक्त राष्ट्र हाई लेवल क्लाइमेट चैंपियंस के साथ साझेदारी में कोरल रीफ ब्रेक थ्रू लॉन्च किया हुआ है। इस पहल का जो उद्देश्य है, मतलब कि लक्ष्य है, जो उथले जल की उष्णकटिबंधीय प्रवाल भित्तियों में कम से कम एक लाख पच्चीस हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विलुप्त होने से बचाना है। और लक्ष्य पर प्राप्त करने की मुख्य कार्य योजनाओं के बारे में देखते हैं। पहला आता है कि नुकसान पहुंचाने वाले स्थानीय कारकों को कम करना, जिसमें इसमें प्रदूषण को भूमि आधारित स्रोतों और विध्वंसकारी तटीय विकास और अत्यधिक मत्स्यन गतिविधियों को कम करना इसमें शामिल होता है। लचीलापन आधारित प्रवाल भित्ति संरक्षण को प्रयास को बढ़ावा देना, जिसमें थर्टी इंटू थर्टी लक्ष्यों सहित वैश्विक तटीय सुरक्षा लक्ष्यों के साथ तालमेल बिठाने और उन्हें पार करने की कोशिश की जाएगी। फिर आता है कुनमिंग मॉन्ट्रियल वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क का लक्ष्य थ्री के बारे में, किसके तहत 2030 तक कम से कम 30 प्रतिशत स्थलीय अंतर्देशीय जल क्षेत्रों और समुद्री एवं तटीय क्षेत्रों में संरक्षित लक्ष्य रखा गया है। प्रवालों के अनुकूल व्यापक नवोन्मेष समाधान और क्लाइमेट स्मार्ट डिजाइनों के विकास एवं कार्यान्वयन में सहायता करना है, जिसमें 2030 तक तीस प्रतिशत निम्नीकृत प्रवालों की पुनर्बहाली में मदद की जा सकती है। फिर आता है कि प्रवाल भित्तियों के संरक्षण और पुनर्बहाली के लिए सार्वजनिक तथा निजी क्षेत्र स्रोतों में 2030 तक कम से कम 12 बिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश जुटाया गया है। और प्रवाल भित्तियों में वस्तुतः सैकड़ों से लेकर हजारों पॉलिप्स नामक एकल प्रवाल लघु समूह में बने होते हैं और प्रवाल समूह अकशेरुकी जीव होते हैं। इनका कठोर बाहरी कंकाल कैल्शियम कार्बोनेट का बनाया होता है। भारत में प्रवाल भित्तियों में निम्नलिखित समुद्री क्षेत्रों में प्राप्त होती हैं, जिसमें आती हैं कच्छ की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप समूह में ये प्रमुख प्रवाल भित्तियां पाई जाती हैं। अब आता है अंतर्राष्ट्रीय कोरल रीफ पहल के बारे में। इसकी उत्पत्ति उन्नीस में Australia, France, Japan, Jamaica, Philippines, Sweden, UK, USA द्वारा स्थापित है। आईसीआरआई के बारे में यह एक वैश्विक साझेदारी है जो कि दुनिया भर में प्रवाल भित्तियों और संबंधित पारिस्थितिकी प्रणालियों को संरक्षित करने में स्थापित की गई है। फिर आता है कि इसके सदस्यों में देखते हैं कि इसमें 101 सदस्य होते हैं, जिसमें भारत भी इसका सदस्य और इसके मुख्य तथ्य के रूप में जाने कि यह 45 देश विश्व की 75 परसेंट प्रवाल भित्तियों का संरक्षक है। इसकी प्रमुख पहल में कोरल रीफ ब्रेक थ्रू के तहत कम से कम एक लाख पच्चीस हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत उथले जल क्षेत्र वाली उष्णकटिबंधीय कोरल रीफ का संरक्षण करना शामिल होता है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है हमारी नेक्स्ट सुर्खियां, जिसमें आता है सतत विकास के बारे में। सतत विकास के संदर्भ में देखा जाए कि U N E P S P U N E S C A P ने सतत वित्त और एशिया प्रशांत क्षेत्र में अंतराल को कम करने के लिए शीर्षक रिपोर्ट जारी की हुई है। अब जानते हैं सतत विकास से क्या तात्पर्य होता है। संधारणीय कार्यक्रमों का वित्त पोषण करना और उन्हें संधारणीय रूप से प्रतिबंधित प्रबंधित वित्त से होता है। रिपोर्ट के मुख्य बिंदुओं पर नजर डाली जाए तो इसके अंतर्गत पहला आता है कि सतत विकास में वैश्विक स्तर पर वित्त पोषण में मौजूद कमी दूर करने के लिए पर्याप्त पूंजी और तरलता उपलब्ध कराना है। एशिया प्रशांत क्षेत्र में सतत विकास लक्ष्यों को 2030 तक हासिल करने पर कोई राह राह नहीं दी गई है। फिर आता है इसके संदर्भ में कि यह एशिया प्रशांत में इक्यावन इक्यावन देश पर जलवायु परिवर्तन में संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन के पक्षकार है। हालांकि इनमें केवल सत्रह देशों ने ही अपने राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदानों में निर्धारित योग लक्ष्यों को पूरा करने में अपनी वित्तीय आवश्यकताओं पर आकलन में अपनी रिपोर्ट जारी की है। इस क्षेत्र में आपदाओं को अन्य प्राकृतिक विपदाओं में होने वाली प्राकृतिक विपदाओं से होने वाली जो औसत हानि है वह एक दशमलव तीन एक ट्रिलियन ट्रिलियन डॉलर से एक दशमलव चार ट्रिलियन डॉलर के बीच हो सकती है। इसमें माना जाता है इसके संदर्भ में कि यह उच्च उत्सर्जन की स्थिति में जलवायु परिवर्तन में भारत को दो इक्कीस सौ तक सकल घरेलू उत्पाद में पैंतीस परसेंट का नुकसान होता है। फिर आता है एशिया और प्रशांत क्षेत्र हेतु संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक आयोग के बारे में, जिसका मुख्यालय थाईलैंड बैंकॉक में है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? थाईलैंड बैंकॉक में है। तथा यह जो है वह इसकी स्थापना जो है वह उन्नीस सौ सैंतालीस में उन्नीस सौ सैंतालीस में एशिया और सुदूर पूर्व के संयुक्त राष्ट्र आर्थिक आयोग के रूप में की गई थी। उन्नीस सौ चौहत्तर में यूनिसेकैप के रूप में नामित किया गया था। यह U N E S C A P के बारे में जानें तो यह एशिया प्रशांत क्षेत्र का एक अंतर सरकारी मंच है और जो कि पांच क्षेत्रीय आयोगों में से एक है। यह अन्य क्षेत्रीय आयोग जिसमें अफ्रीका, यूरोप, पश्चिमी एशिया, लैटिन अमेरिका और कैरिबियन से संबंधित इसमें देश आते हैं। अब आता है इसमें सदस्य में आते हैं तिरपन सदस्य देश और नौ एसोसिएट सदस्य हैं, जिसमें भारत भी इसका सदस्य और इसका उद्देश्य सतत विकास की चुनौतियों के समाधान में खोज करने और सदस्यों के बीच सहयोग करना है, इसके संदर्भ में आता है। अब आता है कि रिपोर्ट में की गई मुख्य सिफारिशों के बारे में जानते हैं, जिसके अंतर्गत पहली आती है कि नीति निर्माताओं, विनियामकों और निजी वित्त के लिए कार्यवाही के क्षेत्रों में निम्नलिखित सिफारिशें की गई हैं, जिसमें के अंतर्गत विश्वसनीय ट्रांजैक्शन मार्ग का अनुसरण।
करते हुए 2050 तक नेट जीरो संकल्प के प्रति प्रतिबद्धता व्यक्त करनी चाहिए और इसमें 2030 के लक्ष्यों की प्राप्ति भी शामिल होती है। फिर आता है कि सभी मुख्य कार्य, कार्यकारी सरकारी कर मंत्रालयों में नीतियों की एकरूपता लानी चाहिए और क्षमताएं विकसित की जानी चाहिए। पूंजी निवेश आवश्यकताओं के बीच सेक्टरल और रीजनल लेवल को असंगति को कम करना, स्वच्छ ऊर्जा को अपनाने के साथ हरित प्रौद्योगिकियों और अन्य नेट जीरो निवेशों में स्थानीय मुद्रा में वित्त पोषण को बढ़ावा देना, बहुपक्षीय विकास बैंकों, द्विपक्षीय विकास वित्तीय संस्थानों आदि द्वारा रियायती वित्त पोषण सुनिश्चित करने और उन्हें संबंधित जोखिम को साझा करना होता है। अब आता है नेट जीरो रोड मैप के बारे में। नेट जीरो रोड मैप हाल ही में हाल ही में नेट जीरो रोड मैप पर एक रिपोर्ट जारी की गई। इस रिपोर्ट में एक दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस तक पहुंचने के लक्ष्य में रखने के लिए एक वैश्विक मार्ग है। इस यह अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के द्वारा जारी की गई। रिपोर्ट के मुख्य बिंदुओं पर नजर डालें तो पहला आता है कि ग्लोबल वार्मिंग में एक दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस तक सीमित करना कठिन होता जा रहा है और हालांकि यह उम्मीद अभी बनी हुई है क्योंकि दुनिया भर में स्वच्छ ऊर्जा अवसंरचना का विकास हो रहा है। सौर ऊर्जा, इलेक्ट्रिक कार जैसी स्वच्छ ऊर्जा तकनीकों और उन तकनीकों में से एक है जो आज और 2030 के बीच उत्सर्जन में एक तिहाई कटौती करती हैं और इसके सुझाव में एक दशक के अंत में नवीनीकरणीय ऊर्जा की क्षमता की दोगुना करने और carbon capture utilisation and and storage के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए देना चाहिए। अब आते हैं जलवायु परिवर्तन के कारण सुंदरबन में नुकसान एवं क्षति के कारण के कि भारत और बांग्लादेश के विशेषज्ञों का मानना है कि जलवायु परिवर्तन के कारण सुंदरबन में नुकसान और क्षति हुई है और ग्लोबल कॉमन्स के रूप में देखा गया है। ऐसा इसलिए क्योंकि सुंदरबन में बहुत कम कार्बन उत्सर्जन, फिर भी यह क्षेत्र जलवायु परिवर्तन में गंभीर रूप से प्रभावित हो रहा है। ग्लोबल कॉमन्स ऐसे क्षेत्र और उनसे संभावित आर्थिक संसाधन शामिल होते हैं जो राष्ट्रीय क्षेत्राधिकार से बाहर हैं, साथ ही जिन क्षेत्रों तक पहुंच होती है जिसमें खुला समुद्र, वायुमंडल वायुमंडल, अंटार्कटिका, बाह्य और अंतरिक्ष इसमें शामिल होता है। अब आता है ग्लोबल कॉमन्स को शासित करने के लिए अभिसमय और संधियां निम्नलिखित है, जिसमें संयुक्त राष्ट्र समुद्री कानून अभिसमय उन्नीस सौ बयासी, अंटार्कटिका संधि प्रणाली, बाह्य अंतरिक्ष के अन्वेषण उपयोग में राज्यों की गतिविधियों को शासित करने वाले सिद्धांतों पर संधि आदि आती है। सुंदरबन बंगाल की खाड़ी में निचले द्वीपों का एक समूह होता है जिसमें भारत चालीस परसेंट, बांग्लादेश साठ परसेंट में फैला हुआ है। यह गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना नदियों के डेल्टा पर स्थित है और यह विश्व में मैंग्रोव वन का सबसे बड़ा क्षेत्र है। इसे सांस्कृतिक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल के रूप में नामित है और इसे अतिरिक्त रामसर कन्वेंशन के तहत इसे अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि का दर्जा दिया गया है, जिसमें जीव जंतु में एस्चुराइन मगरमच्छ, royal Bengal tiger, water monitor छिपकली, Ganga dolphin, olive ridley turtle और इसमें संकटग्रस्त प्रजातियों में देखा जाए मतलब कि इनको संकट किससे में है कि क्षेत्र में बाढ़ का होना, भूकंप, चक्रवात, समुद्र स्तर में वृद्धि, समुद्र तट के क्षेत्र में संवेदनशील होने के कारण इनको संकट है। अब आता है हानि और क्षति या लॉस या डैमेज के बारे में जानें तो यह दुनिया भर में मानव और प्राकृतिक पर्यावरण, मानव और प्राकृतिक पर्यावरण के परिणामों को संदर्भित करता है। अब आता है जीवाश्म ईंधन से मीथेन को कम करने की अनिवार्यता के बारे में। इस रिपोर्ट के बारे में, यह रिपोर्ट जो है वह अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के द्वारा तैयार की गई। यह संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम और यूएनईपी संयोजित climate and clean air coalition के सहयोग से तैयार किया गया है, जिसकी स्थापना 2012 में की गई थी और यह एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय निकाय है जो मीथेन, ब्लैक कार्बन, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन जैसे अल्पकालिक जलवायु प्रदूषकों की सांद्रता को कम करने के लिए कार्य करता है। अल्पकालिक जलवायु प्रदूषक जलवायु परिवर्तन और वायु प्रदूषण दोनों के लिए उत्तरदायी है। और रिपोर्ट के मुख्य बिंदुओं में देखा जाए तो पहला आता है कि जीवाश्म ईंधन से मीथेन को कम करने के लिए 2050 तक 0.1% तापमान में, में वृद्धि से बचा जा सकता है। अब आता है कि यदि मीथेन करने संबंधी लक्षित कार्यवाही नहीं की जाती है तो इसमें 2050 तक वैश्विक औसत सतही तापमान में 1.6 डिग्री सेल्सियस से अधिक की वृद्धि होती है। अब आता है कि वर्ष 2050 तक मीथेन उत्सर्जन के शमन से निम्नलिखित को रोका जाता है। पहला आता है ओजोन के प्रवाह में आने वाली लगभग एक बिलियन असामयिक मौतें, ओजोन और जलवायु परिवर्तन के कारण होने वाले 90 मिलियन टन गेहूं, चावल, सोया, मक्का नुकसान। फिर आता है अत्यधिक गर्मी के कारण लगभग पचासी अरब घंटे की श्रम हानि। फिर आता है मीथेन ग्रीन हाउस गैसों का एक का, मीथेन एक ग्रीन हाउस गैस है जो कि यह तीस परसेंट ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है। वैश्विक स्तर पर हर साल लगभग पाँच दशमलव पाँच सौ अस्सी मिलियन टन मीथेन उत्सर्जित होती है, जिसमें साठ प्रतिशत मीथेन के लिए मानव गतिविधियां जिम्मेदार होती हैं। अब आता है कि मीथेन उत्सर्जन को रोकने के लिए शुरू की गई पहलों के बारे में, जिसमें पहली आती है कि वर्ष 2021 में कॉप 26 में वैश्विक मीथेन के संकल्प शुरू किया गया था, जिसका उद्देश्य 2030 तक मीथेन के उत्सर्जन को 2020 में के स्तर से कम से कम 30 परसेंट की कटौती करना है। फिर आता है गोबर या galvanised organic bio agro resources धन योजना, जिसे जल शक्ति मंत्रालय की एक अम्ब्रेला की एक पहल है और यह योजना अपशिष्ट को संसाधनों में परिवर्तित करने और मीथेन उत्सर्जित कमी का समर्थन करने के लिए शुरू की गई है। अब आता है इसके संदर्भ में नेक्स्ट आता है सीमेंट उद्योग के विकार्बनीकरण के बारे में। सीमेंट उद्योग के विकार्बनीकरण के बारे में देखा जाए तो सीमेंट उद्योग में पायरो प्रोसेसिंग और कैल्सिनेशन प्रक्रिया है जो कि कार्बन उत्सर्जन का कारण है। पायरो प्रोसेसिंग वह होती है जिसमें भट्टी में चूना पत्थर और किलो को 1400 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान पर गर्म किया जाता है। जिसमें कैल्सिनेशन के बारे में देखा जाए तो इसके अंतर्गत कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म किया जाता है। सीमेंट उद्योग में विकार्बनीकरण की आवश्यकता की आखिर क्यों रही, इसके संदर्भ में पहला आता है कि यह विश्व में लोहे और इस्पात के बाद दूसरा सबसे बड़ा औद्योगिक उत्सर्जक है। फिर आता है सीमेंट उद्योग वैश्विक स्तर पर सीओ टू उत्सर्जन में लगभग सात परसेंट योगदान देता है। फिर आता है कि वर्ष 2050 और 2070 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन की प्रतिबद्धताओं को पूरा करने के लिए सीमेंट उद्योग विकार्बनीकरण आवश्यक है और ज्ञातव्य है कि भारत में 2070 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। अब आता है भारत के समक्ष मौजूद चुनौतियों के बारे में देखा जाए तो पहला आता है कि भारत में शहरीकरण काफ़ी तीव्र गति से हो रहा है और यहाँ आवास अवसंरचनाओं के विकास में तेजी देखी जा रही है। पायरो प्रोसेसिंग व कैल्सीनीकरण के विकल्पों की उपलब्धता का अभाव होता है। क्षेत्रीय ऊर्जा दक्षता संवर्धन को बढ़ावा के लिए पहले और आर्थिक उपाय सीमित होते हैं। अब आता है सीमेंट में शामिल घटक के बारे में देखा जाए तो सीमेंट में चार प्रकार के सीमेंट का उत्पादन किया जाता है भारत में, जिसमें पहला आता है कि चूना पत्थर या धातुमल क्लिंकर, फ्लाई एश, स्लैग और जिप्सम। इसमें चार तरीके के सीमेंट का उत्पादन होता है, जो कि कुल कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन के सीओ टू में प्रति टन सीमेंट के बारे में इसमें बताया गया है, जो कि साधारण पोर्टलैंड सीमेंट के संदर्भ में, पोर्जोलिना पोर्टलैंड सीमेंट के संदर्भ में, पोर्टलैंड स्लैग सीमेंट और कंपोजिट सीमेंट के संदर्भ में इसके प्रमुख चार प्रकार को बताया गया है। अब आता है हमारा नेक्स्ट इसके उपायों के बारे में। इसके उपाय के बारे में जाना जाए तो यह ब्लेंडेड सीमेंट की हिस्सेदारी को बढ़ाना अर्थात किसी अन्य विकल्प के उपयोग करके चूना पत्थर को कम से कम उपयोग करना है। सीमेंट के उत्पादन में पुनर्चक्रित सामग्रियों की हिस्सेदारी बढ़ाने की आवश्यकता, रिफ्यूज डिराइज्ड फ्यूल, औद्योगिक अपशिष्ट और बायोमास जैसे वैकल्पिक ईंधन का अधिक उपयोग किया गया है। कार्बन कैप्चर, यूटिलाइजेशन और स्टोरेज जैसी प्रवीण प्रौद्योगिकियों के इस्तेमाल करने की जरूरत है। अब आती है हमारी नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट में आता है कि भारत में फास्फोरस की उपलब्धता कम हो रही है। इसके संदर्भ में कि फास्फोरस पौधों के विकास के लिए अति आवश्यक होता है या सूक्ष्म तत्वों में से एक है। पुष्प पौधों में निम्नलिखित में से इसकी आवश्यकता होती है। पहली आती है प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में, दूसरी आती है पौधों के भीतर ऊर्जा स्थानांतरण और पोषक तत्वों के संरचना में, तीसरा आता है मजबूत जड़ों के विकास में, चौथी आती है अनुवांशिक गुणों के स्थानांतरण में। फिर आता है कि भारत में विश्व में फास्फोरस का सबसे बड़ा आयातिक है और इसका अधिकतर हिस्सा पश्चिमी अफ्रीका के कैनेडियम केडियम के हिस्से के भरे भंडारों से आता है। और भारत में फास्फेट की चट्टानें मुख्य रूप से दो राज्यों राजस्थान और मध्य प्रदेश में और इसके कुछ निक्षेप प्रायद्वीपीय भारत के मध्य भाग में भी हैं, जिससे ललितपुर उत्तर प्रदेश, मसूरी अभिनति और कडप्पा बेसिन आदि इसके अंतर्गत आते हैं। अब आता है फास्फोरस की कमी को दूर करने के उपाय के बारे में। पहली आती है कि परिशुद्ध कृषि के जरिए रासायनिक उर्वरकों का उपयोग कम करना, दूसरी आती है कम इनपुट वाले कृषि पारिस्थितिकी दृष्टिकोण को अपनाना, तीसरी आती है फास्फोरस के उत्पादन के लिए शहरी सीवेज का उपयोग करना इसके संदर्भ में आता है। अब आता है कि फास्फोरस की उपलब्धता को लेकर कुछ चिंताएं हैं, जैसे कि फास्फोरस कैडमियम के स्थान पर मौजूद है और कैडमियम एक भारी धातु है जिसे अलग करना एक महंगी प्रक्रिया होती है। फास्फोरस के हानिकारक प्रभाव को जानें कि यह अधिकतर फास्फोरस कृषि अपवाह कृषि अपवाह के रूप में और सीवेज के माध्यम से सीधे जल निकाय में पहुंचता है और विषाक्त शैवालों की वृद्धि करता है। अब आती है हमारी नेक्स्ट सुर्खियां कि कोनोकॉर्पस वृक्ष के बारे में। कोनोकॉर्पस वृक्ष जो है, जो कि एक आक्रामक मैंग्रोव प्रजाति है, जिसे हाल ही में गुजरात सरकार ने इसे उगाने पर प्रतिबंध लगा दिया और इससे पहले तेलंगाना सरकार ने भी इस पर रोक लगाई थी। जानते हैं कोनोकॉर्पस के बारे में। कोनोकॉर्पस जो है वह कॉम्पिटेसी कॉम्प्रेटेसी कुल की पुष्पीय पादपों की दो प्रजातियां एक जीनस है, जिसमें विश्व के उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों की मूल प्रजातियां पाई जाती हैं। सजावटी पादप के रूप में सार्वजनिक स्थानों पर इतना व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है कि इस वृक्ष में सर्दियों में मौसम में फूल खिलते हैं और इस फैलने के इससे फैलने के कारण कणों की बजाय आसपास के लोगों में सर्दी, खांस, अस्थमा, एलर्जी जैसी भी शिकायतें देखी जाती हैं। और इस प्रजाति से जड़ें मिट्टी के अंदर गहराई तक जाकर बड़े पैमाने पर विकसित होती है। इससे दूर संचार लाइनों, ड्रेनेज लाइनों और ताजे जल की आपूर्ति वाले पाइपों की नुकसान पहुंचाते हैं। अब आता है हमारी नेक्स्ट टॉपिक, जिसमें आता है अमेजन नदी बेसिन के बारे में। अमेजन नदी बेसिन में पूरा क्वेलरा झील के सूखने के अक्सर जलमग्न हो रहने वाले गांव की मिट्टी के मैदानों में परिवर्तित हो गए हैं। यह झील अमेजन नदी बेसिन में स्थित है। एल नीनो और उत्तरी उष्णकटिबंधीय अटलांटिक महासागर के जलमग्न होने के कारण गंभीर सूखे का सामना कर रही है और ये जलवायु घटनाएं ग्लोबल वार्मिंग और जीवाश्म ईंधन के दहन से बढ़ गई हैं। आप जानते हैं अमेजन बेसिन के बारे में, जो कि इस विश्व का सबसे बड़ा जल प्रवाह बेसिन है। यह दक्षिण अमेरिका के लगभग चौंतीस परसेंट क्षेत्र को कवर करता है और दुनिया के लगभग सात परसेंट वर्षा वन यहीं पर है और साथ ही यहाँ पर पृथ्वी पर जीवन के दस परसेंट ज्ञान स्रोत मौजूद हैं, जिसमें कवर किए गए देश में आता है ब्राजील। भूमध्य रेखा और मकर रेखा दोनों से होकर गुजरती है, जिसमें Bolivia, Colombia, Ecuador, Guyana, Peru, Suriname और वेनेजुएला आते हैं। अब आता है पेट्रोलियम कोक और पेट कोक के बारे में। सर्वोच्च न्यायालय ने वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग को अत्यधिक प्रदूषणकारी पेट कोक के वितरण से संबंधित मुद्दों पर विचार करने पर निर्देश दिया है। जानते हैं पेट कोक के बारे में। पेट कोक जो है वह कार्बनयुक्त ठोस सामग्री ऐसी अंतिम क्रैकिंग प्रक्रिया से प्राप्त किया जाता है। क्रैकिंग प्रक्रिया ऊष्मा आधारित केमिकल इंजीनियरिंग प्रक्रिया होती है। इससे उच्च कैलोरी मान के कारण इसका उपयोग कोयले के प्रतिस्थापन के रूप में किया जाता है। पेट कोक हाइड्रोफोबिक होता है, इसका अर्थ होता है पेट कोक वर्षा के मौसम में नमी नहीं पकड़ता है। पेट कोक कम बाष्पशील पदार्थ होते हैं और ऐसे में इसके बाष्प बनकर नुकसान होने की संभावना कम होती है, जिसके दहन के बाद राख की कम मात्रा उत्पन्न होती है और इसका उपयोग सीमेंट निर्माण, चूना भट्टी, औद्योगिक बॉयलर, एल्यूमिनियम एनोड आदि के रूप में किया जाता है। अब आता है गोवर्धन के लिए एकीकृत पंजीकरण पोर्टल का होना, जिसका उद्देश्य देश भर में संपीड़ित बायोगैस और बायोगैस संयंत्रों के पंजीकरण से व्यवस्थित होता है। इस पोर्टल पर पंजीकृत सीबीजी बायोगैस संयंत्र रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय की बाजार विकास सहायता योजना के तहत पंद्रह सौ रुपये मीट्रिक टन सहायता प्राप्त करने के लिए पात्र होते हैं। Gobardhan galvanised organic bio agro resources धन योजना केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय के अधीन कार्य करती है, जिसका उद्देश्य मवेशियों के गोबर, कृषि अपशिष्टों और अन्य जैविक अपशिष्टों को बायोगैस, जीवीजी और जैव उर्वरकों में परिवर्तित करके धन कमाना और ऊर्जा उत्पन्न करना होता है। अब आती है हमारी नेक्स्ट सुर्खियां, जिसमें आता है पॉली एथिलीन टेरेफ्थेलिन डिग्रेडेड एंजाइम के बारे में। शोधकर्ताओं ने पहली बार गहरे समुद्री जल में एक सूक्ष्म जीव में पेट फोर्टी सिक्स पेट फोर्टी सिक्स की प्रजाति खोजी हुई है। पेट एक हल्का प्लास्टिक होता है जो कि खाद्य पदार्थों और सॉफ्ट ड्रिंक, जल जैसे पेय पदार्थों में पैकिंग के रूप में उपयोग किया जाता है। पेट फोर्टी सिक्स एंजाइम लंबी श्रृंखला और लघु श्रृंखला दोनों प्रकार के पेट अणुओं की छेड़ करने में अनूठी क्षमता रखते हैं, जिसका महत्व होता है कि यह समुद्र में पेट के अपशिष्ट को नष्ट कर सकता है। इससे प्लास्टिक प्रदूषण में निपटने से रोकने में मदद मिल जाएगी।
अब आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक मेनिस मिस्टीरिया या पेंगोलिन की नई प्रजाति की खोज के बारे में कि वैज्ञानिकों ने अत्यधिक संगठित ग्रस्त संकटग्रस्त पेंगोलिन की एक नई प्रजाति की खोज की है जिसे मनीष मिस्टीरिया कहा जाता है। यह एक प्रजाति है। इस प्रजाति के संदर्भ में जाने कि पेंगोलिन के बारे में यह पृथ्वी में पाए जाने वाला एकमात्र स्तनधारी है जो पूरी तरह सलकों से ढका होता है। अफ्रीका में इसकी चार प्रजातियां पाई जाती है, काले पेट वाला पेंगोलिन, सफेद पेट वाला पेंगोलिन, विशाल ग्राउंड पेंगोलिन और टेम्पिंग ग्राउंड पेंगोलिन पाया जाता है। एशिया में इसकी चार प्रजातियां पाई जाती हैं जिसे भारतीय पेंगोलिन, फिलीपीन पेंगोलिन, सुंडा पेंगोलिन और चीनी पेंगोलिन इसके अंतर्गत आती है। फिर आता है इसे आयुषियन की स्थिति में चीनी, फिलीपींस और सुंडा पेंगोलिन को आयुषियन की लाल सूची में क्रिटिकल इंडेंजर्ड के रूप में सूचीबद्ध किया गया है, इसके संदर्भ में आता है। फिर आता है कि भारतीय पेंगोलिन वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक में सूचीबद्ध है और यह लाल सूची में भारतीय पेंगोलिन की स्थिति को एंडेंजर्ड घोषित किया गया है। अब आता है हमारा नेक्स्ट डिम से फ्लाई डिमसेल फ्लाई प्रजाति के बारे में। यह पश्चिमी घाट में एक नई प्रजाति पाई गई है। इसका नाम आर्मागेडन रीडटेल रखा गया है। आर्मागेडन रीडटेल नामक इकोलॉजिकल आर्मागेडन की अवधारणा का सीधा संबंध है। यह एक पदावली है जिसका उपयोग दुनिया भर में कीटों की आबादी में विनाशकारी गिरावट का वर्णन करने के लिए किया जाता है। पारिस्थितिकी भूमिका के संदर्भ में देखा जाए तो यह कीट परागण, पोषण चक्र और अन्य जीवों के लिए भोजन स्रोतों के रूप में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। डेमेनसेफ्लाई प्रजाति के बारे में यह प्रजाति इस तरीके से दिखाई देती है। इस प्रजाति के संदर्भ में ये प्रमुख पॉइंट है। अब आता है फिश मिंट के बारे में। फिश मिंट क्या है? यह एक औषधि है। यह एक औषधीय गुणों से भरपूर एक जड़ी बूटी वाला पौधा होता है। यह प्रजाति पौधे के गिरिपथ, हिमालय के गिरिपथ से लेकर दक्षिण पूर्व एशिया, चीन, कोरिया, जापान में मिलती है। यह मेघालय में जा मेघालय में जा मार्दोह, मणिपुर में टोकनिंग खोक, असम में मासुंदरी के नाम से जानी जाती है। इसकी विशेषताओं में इसका स्वाद और गंध मछली जैसा होता है और इस पौधे का नाम फिश मिंट रखा गया है। यह एक आक्रामक पौधा होता है। इस पौधे में राइजोबियम से फिर से अंकुरण की क्षमता होती है और पौधों में नुकसान पहुंचाने में फिर से उग जाता है। औषधीय पौधे में देखा जाए तो इनका पाचन संबंधी कारकों में कीड़े के काटने, बुखार, खांसी आदि के इलाज में इसका उपयोग किया जाता है। इसके लाभों को प्राचीन आयुर्वेद और सिद्ध ग्रंथों में वर्णित किया गया है। अब आता है इसके संदर्भ में कि यह एफिस मिंट है, यह इस तरीके से दिखाई देती है। अब आता है हमारा नेक्स्ट डांसिंग फ्रॉग के बारे में। डांसिंग फ्रॉग आयुषियन के दूसरे वैश्विक उभयचर आकलन के अनुसार पश्चिमी घाट के डांसिंग फ्रॉग में सर्वाधिक संकटग्रस्त उभयचर प्रजातियों में से एक है। आयुषियन में नीलगिरी डांसिंग फ्रॉग को वल्नरेबल तथा व्हाइट चीज्ड डांसिंग फ्रॉग को इंडेंजर्ड के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। इस प्रजाति को आक्रामक प्रजातियों में भूमि उपयोग परिवर्तन, चरम मौसम आदि से खतरा होता है और इसका नाम डांसिंग फ्रॉग इसलिए रखा गया है क्योंकि यह फुट फ्लेमिंग करते हैं और इसमें नर मेंढक अपने पिछले पैरों को एक एक करके फैलाते हैं और नृत्य की मुद्रा में अपनी जाल मुला पैरों की उंगलियों को तेज गति से हवा में लहराते हैं। अब आता है हमारा नेक्स्ट पिंक बॉल वर्म के बारे में। पिंक बॉल वर्म जो है वह बीटी कपास की फसल को पिछले दो दशकों से सर्वाधिक अधिक क्षति हुई है। फिर इसमें आता है बीटी कपास में, जिसे बेसिलस थुरिंजिएंसिस कहा जाता है। यह एक मिट्टी के बैक्टीरिया में प्राप्त जीन के शामिल रहते हैं और कपास की इस फसल में इस जीन के कारण प्रोटीन निर्मित करते हैं, जो कि एक प्रकार के कीटों के लिए घातक होता है और यह प्रोटीन अमेरिकन बॉलवर्म के लिए विषाक्त होती है, लेकिन अब यह प्रोटीन पी बी डब्ल्यू पर प्रभावी नहीं होता है। पिंक बॉलवर्म एक का वैज्ञानिक नाम पेक्टो पेक्टोनिफोरा गोसिएपोरा सॉन्डर्स है, जो कि एक विविध शलभों पतंगों पतंगों के लार्वा होते हैं। ये संभवतः पूर्वी हिंद महासागर के क्षेत्र में की मूल नेटिव प्रजाति होती है। इसका प्रभाव वैक्स मादा P V W cotton balls पर अंडे देती है और अंडों से निकले नए लार्वा बीजों को खाते हैं और कपास के रेशों के नुकसान पहुंचाते हैं और इससे कपास की उपज और गुणवत्ता में कमी होती है। फिर आता है हमारा नेक्स्ट कमलांग टाइगर रिजर्व के बारे में। कमलांग टाइगर रिजर्व गैर सरकारी संगठनों के सहयोग से पहली बार बटरफ्लाई वॉक और नेचर ट्रेल कार्यक्रम का आयोजन किया गया। अब जानते हैं कमलांग टाइगर रिजर्व जो कि अरुणाचल प्रदेश के लोहित जिले में स्थित है। इसका नाम यहाँ में बहने वाली कमलांग नदी के नाम पर रखा गया है। यह इस यहाँ की जलवायु उपोष्णकटिबंधीय होती है। यह वृक्ष की सामान्य प्रजातियों में अमोरा, बालची, अमानी, गमेलिया, आर्बोरिया या गमरी आदि से शामिल होते हैं। फिर आता है इसके जीव जंतुओं में हिम तेंदुआ, क्लाउडेड लेपर्ड, बाघ, हिमालयी पास, सिवेट, हार्नबिल आदि आते हैं और गिलो झील इसी रिजर्व के अंतर्गत आती है। अब आता है फिफ्टीन मिनट सिटी के बारे में। फिफ्टीन मिनट सिटी के संदर्भ में देखा जाए तो यह शहरी योजना निर्माण अवधारणा है। यह प्रदूषण को कम करने के लिए आवश्यक सेवा आपूर्ति को निवासियों द्वारा पैदल चलकर या बाइक से तय किए जाने वाली कम दूरी के भीतर उपलब्ध कराने का समर्थन करता है। यह एक स्थानिक विकास मॉडल होता है और यह अधिक स्थानीय, स्वस्थ और सूचित संधारणीय जीवन शैली को बढ़ावा देने में मदद करता है। इसे फिफ्टीन मिनट सिटीज़ कहा गया है। यहाँ पर यह टॉपिक एनवायरनमेंट से रिलेटेड टॉपिक फिनिश होता है। नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे। और भी इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और PDF के लिए हमारे Telegram channel UPSC PSC with Deeksha पर जाकर आप PDF प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।